Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे EMRS hostel warden का संडे में जो एग्ज़ाम हुए हैं उसका paper analysis and cut off prediction. और एक मिनट मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने भी ये एग्ज़ाम दिया है। ये देखिए, ये मेरा पेपर है, ये मैंने दिया है। तो उसी के बेसिस पे मैं अब आपको बताना चाह रही हूँ कि क्या कट ऑफ होगा। और कोई भी इसमें ऐसा नहीं है कि मैंने पेपर नहीं दिया हो और मैं कट ऑफ प्रेडिक्ट कर रही हूँ। मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट किया था, मुझे उसका वीडियो का बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला। मुझे कुछ फ्रेंड्स ने मैसेज किया कि मैं एक डिटेल्ड एनालिसिस करूँ, तो इसलिए ये वीडियो हम लेके आए हैं आपके लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमें पता है कि जो जीएस के टेन क्वेश्चंस आए थे जो कि मुझे मॉडरेट टू टफ लगे, ठीक है। जैसे कि कुछ क्वेश्चंस कंफ्यूजिंग थे और टफ थे, जैसे सीसीपीआई इंडेक्स पूछ लिया था, उसमें पूछा था कि जी ट्वेंटी का कौन सा देश है जो कि टॉप पे है। अब कंफ्यूजन हो सकता है ना, क्योंकि लोगों को लगा कि यार इंडिया तो सेवेंथ रैंक है इंडिया की, तो मे बी कोई और सा देश हो सकता है, या जिसको सारे जी ट्वेंटी के देश पता होंगे वही कर सकता है। और ये है N F H S five का डाटा पूछा था, प्रबंध पोर्टल पूछ लिया था, उसमें ये मेरा भी गलत हो गया, थोड़ा कंफ्यूजिंग था, ठीक है। तो इसमें एवरेज अटैम्प्ट जो रहा होगा ना, सेवन तो किए ही होंगे बच्चे ने, और राइट चार से पाँच ही हुए होंगे। रीजनिंग की बात करें तो मुझे इजी टू मॉडरेट लगी। उसमें कुछ क्वेश्चंस जैसे जैसे कि कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री फ्रूट्स वाले थे, थोड़े टाइम टेकिंग थे। स्टेटमेंट और कंक्लूजन वाले, असर्शन और रीजनिंग वाले थोड़े टफ थे, बाकी तो इजी ही था। तो अगर हम एक एवरेज अटैम्प्ट लें तो बच्चे ने पंद्रह सोलह क्वेश्चन किए होंगे और जो राइट होंगे वो तेरह चौदह हैं, ठीक है। और इसी तरीके से कंप्यूटर भी इजी टू मॉडरेट था। मॉडरेट इसलिए क्योंकि ऑप्शंस ना थोड़े से कंफ्यूजिंग लग रहे थे, जिससे ज़्यादा नहीं पढ़ा होगा डिटेल में, वो तीन चार क्वेश्चन में ना उसे दो ऑप्शंस सही लग रहे होंगे। तो एवरेज अटैम्प्ट यहाँ पे बच्चे ने सेवनटीन और एटीन किया है और जो राइट है मोस्टली वो फोर्टीन टू फिफ्टीन है। पॉस्को एक्ट्स की बात करें तो टेन क्वेश्चंस थे, मुझे मॉडरेट टू टफ लगे, ठीक है। कंफ्यूजन हो रहा था दो ऑप्शंस में, जैसे कि मॉर्टेलिटी रेट पूछ लिया था इकोनॉमिक सर्वे के according, sex ratio at birth पूछ लिया था, एन एफ एच एस का डाटा पूछ लिया था। तो इतना मुझे तो नहीं लग रहा था कि एज इट इज़ आता होगा लोगों को, बहुत कम लोग हैं जो बहुत टाइम से प्रिपरेशन कर रहे होंगे उन्हें आता होगा। तो इसमें एवरेज अटैम्प्ट जो था वो सिक्स टू सेवन था और राइट चार से पाँच क्वेश्चन तो राइट हो ही गए होंगे। अब कर, बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड की, उसमें तेईस क्वेश्चन थे, ईजी थे, ठीक है। तो अगर एवरेज अटैम्प्ट बच्चे ने सत्ताईस अट्ठाईस भी किया है तो राइट उसके हो गए हैं चौबीस पच्चीस, अगर उसने थोड़ा बहुत सही से पढ़ा है तो।
अब बात करते हैं लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी की। तो हिंदी के, जैसे कि मेरा जो हिंदी ही लिया था मैंने टेन क्वेश्चन जो अलग से आए थे, तो ट्वेंटी क्वेश्चन थे, इजी थे। अगर एवरेज अटैम्प्ट आपने थोड़ा बहुत पढ़ लिया है, जैसे समास हो गया, संधि संधि हो गया, थोड़ा पढ़ लिया है तो इजी था, मतलब अट्ठारह क्वेश्चन आप कर सकते हो और आपका एक या दो ही गलत होगा उसमें, तो राइट सोलह सत्रह हो गए होंगे। अच्छा, इसमें इशू क्या आ रहा है ना, इंग्लिश में इशू आ रहा है बच्चों को, क्योंकि अब जैसे दस क्वेश्चन कर दिए बच्चे ने और उसके पाँच ही सही हैं, तो उसे चार सही करने हैं दस में से, नेगेटिव मार्किंग को हटा के। तो यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट का ये इशू हो रहा है कि वो कोई पॉइंट फाइव से रह जा रहा है, कोई पॉइंट टू फाइव से, तो यहाँ पे ये थोड़ा प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक है। बाकी तो अगर थोड़ा आपने पढ़ा होगा, कुछ बच्चे हैं एसएससी के बच्चे भी होते हैं, तो एवरेज अटैम्प्ट होता है सेवन टू नाइन और राइट हो ही गए होंगे छः से पाँच। अब अगर कट ऑफ की बात करें हम, तो जैसा कि मैंने पहले बताया है आपको कि मुझे तो नहीं लगता कि यू आर की जो कट ऑफ है वो नाइन्टी थ्री नाइन्टी फाइव से कम जाएगी, क्योंकि आप खुद सोचिए कि इसमें ये वाला जो स्टेज है उसके बाद सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। अब मैंने इसको दस दिन पढ़ा था बहुत अच्छे से, तो मेरे eighty eight, eighty six to eighty eight marks आ रहे हैं। कुछ लोग हैं जो उसमें दो दो तीन तीन महीने से लगे हुए थे, तो I don't think कि नाइन्टी फाइव से बिलो कट ऑफ जाना चाहिए। और देखते हैं बाकी, होप फॉर द बेस्ट. तो ये मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट किया था। हाँ, इसमें स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि ई डब्ल्यू एस में ना इतना डिफरेंस नहीं रहेगा, एक दो मार्क्स का ही रहेगा, तो हो सकता है प्लस माइनस टू कर लीजिए यहाँ पे आप, ठीक है। और बाकी रिजर्व कैटेगरी को तो आपको पता ही है कि जनरल से दस क्वेश्चन लगभग कम जाता ही है, दस बारह क्वेश्चन, तो यही क्वेश्चन यही है। लेकिन हाँ, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स हैं। और आपको लग रहा है कि कुछ यूट्यूब पे एट्टी दिखा रहे हैं कि यू आर का कट ऑफ एट्टी चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सीट्स बहुत कम है और पेपर ईजी था, मतलब मॉडरेट भी मैं इसलिए बोल रही हूँ कि कुछ कंफ्यूजन हो रहा था, कुछ लोगों को इंग्लिश में इशू हो रहा है, तो एट्टी टू नाइन्टी फाइव में रिजर्व से लेके यू आर तक का कट ऑफ सिमट जाएगा, बहुत कम नहीं जाएगा। और थ्री डिजिट में तो नहीं जाना चाहिए, हंड्रेड प्लस तो नहीं जाएगा, लेकिन हाँ नाइन्टी से कम तो नहीं जाएगा यू आर का। और रही बात हमारे टेलीग्राम चैनल की गाइस, तो अभी हम U P P C S R A R O पे भी फोकस कर रहे हैं, सी एस आई आर का जो ए एस ओ का आएगा उसमें भी हम कुछ टॉपिक पे फोकस करेंगे। और ए एच सी की जैसा कि हमें पता है वैकेंसी आने वाली है फैब में और मार्च में, उसके साथ भी करेंगे प्रिपरेशन उसके लिए भी। तो इसका ये है कि ये सारे एग्ज़ाम्स ना आपके फेब, मार्च, अप्रैल, मई में ही होने वाले हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, प्लस UPPCS prelims भी। तो हमारे साथ कनेक्ट रहिए। हम बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन मैं कुछ टॉपिक्स आपको ऐसे करा दूंगी ना तो उसमें से क्वेश्चन आने ही आने हैं। जैसे कि साइंस हो गया और RO/ARO में हो गया आपका, हिंदी हो गया, CSIR ASO में भी हिंदी का पार्ट है, साइंस का पार्ट है, RARO में भी है, इसमें भी है, ASC में भी। तो इस तरीके से हम बहुत ही कम टॉपिक्स पढ़ेंगे बट बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो इसलिए आप कनेक्टेड रहिए और मेरा यूट्यूब चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा for more updates. Thank you.